मत्रा में कोरोना संक्रमन की रफतार तेजी से बढ़ रही है, लगातार कोरोना संक्रमन के मरीज सामने आ रहे हैं, शनिवार को भी कोरोना के नए मरीज सामने आये हैं, मत्रा जन्पद में कोरोना के 46 एक्टिव केस है, मत्रा में बढ़ रहे कोरोना मरीजों की संख्या को रहा है जिसे लेकर स्वास विभाग अलट बोर्ड में है कोरोना संक्रमन के संबन में CMO डॉक्टर अजे कुमार वर्मा ने जानकारी देते हुए बताया कि लगातार सेंप्लिंग कराई जा रही है लेकिन फिर भी लोगों को खुद भी कोरोना का बचाव रखना बेहत आवश है हम लोगों किया जो सेंप्ल हुए है उसमें से 46 केसिज वर्तमान में ऐसे आये जो एक्टिव केसिज हैं जिसमें से 18 केस हमारे जनपत से बहार हैं श्रदालू आए यहां सेंपिल के जाच कराई अब वो अपने अपने ग्रह जनपत या विदेश से आये हैं तो में तो अठारे केसिज हमारे ऐसे हैं ठाइस केस हमारे जनपत में मौझूद हैं टूटल च्याली से कल ग्यारे केस आये जिसमें से पटना के भी थे और यहां से दर्शन करने के बाद वाद वापिस पटना चले गए सेंपिल यहां हुआ था और इंदॉर से भी थे एक केस रवापिस इंदौर चले गए सेंपिल लेकिन यहां हुआ है तो यहां के निये वह पंजीकरत हो गया है और उसके नहीं हम इस्टेट को इनफरम भी कर रहे हैं कि ये वो है जो COVID positive हमारे सिएँ पिल ही है लेकिन और जन्पत में चले गए हैं हमारे यह 28 केस है है हमारे हैं 46 टोटल जो जाह चुई है उसमें positive कि देखे मैं इसमें यही कहना चाहूंगा कि सबसे पहले हमें कोईट प्रोटोकॉल का सभी से अन्रोद है कि कोईट प्रोटोकॉल का पूरा पालन करें हम लोग बहुत अच्छी मात्रा में लगभग 4,000 के सेंप्लिंग भी करा रहे हैं सबी ऐसे स्थानों सेंप्लिंग करा रहे हैं जहां भीर्ड या श्रदालोग आते मंदिर वगरा में उहां सेंप्ल करा रहे हैं हमारे कुछ रिल्वेस्टेशन के भी हमारे पॉस्टिव केसिज आ रहे हैं जो रिल्वेस्टेशन पर हमाई सेंप्लिंग हुई है बहुत सारे के प्यातरा करने के निये उन्हें आटीपिशार की आवश्यक्ता थी वापिस जाने के लिए इसने उन्होंने सेंपिल करा है और सेंपिल यहां हुआ था जांच रिपोर्ट उनके जाने के बाद आई है तो मैं यहीं अनोब करा हूंगा इससे ड़नने की जरूवत नहीं है इतना लेकिन बहुत जादा है इससका वह देखने को मिला है हमारे जाए सबह Ee अब सब्सक्राइब के माधियम से उसे संपर कश में सभी anxi से संपर कर रहा वहत है है अब तक कोई भी जांच में हमारे है जिनोटिक स्टेडी में स्टी में नहीं है हम लोगों को वर संक्रमन की रफतार तेज होती जा रही है यानि के लगातार करोणा के मरीज सामने हैं अुट थर्जन ठीली सामने आए हैं तो ऐसे में स्वास्त विवाग की भी बेचैनी पड़ी हुई है कि कोरोना संक्रमन फिर एक बार लोगों को अपनी ग्रफ्त में ले सकता है तो ऐसे मैं बचाब रखना बेहत आवस्चक है हेल्थ विवाग त्वारा कहा जा रहा है कि लोगों की सेंप्लिंग कराई ज लोग कोरोना से बचाब के लिए जो कोबिड के प्रोटोकॉल के जोपा हैं उन्हें जरूर फॉलो करें मास्क लगा कर रहें तूरी बना कर रहें भीड से भच रहें लेकिन लोग बे परवा हैं कोरोना के प्रती जागरूप नहीं दिखाई दे रहे हैं क्योंकि स्वास्तवाग लगातार कह चुका है कि साबधानी बरतना आबशक है फिर भी लोग साबधानी नहीं बरत रहे हैं और कोरोना फिर एक बार कती पकड़ रहा है तो इसे में सवाल लिए भी है कि जागरूप रहें सजग रहें खुद को बचाएं दूसरों को भी बचाएं तो इसलिए गोबिड के प्रोटोकॉल का पालन जरूर करें नियुका परसाज जग्गा के साथ गोबिड भारत द्वाज